हाय स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो सभी लोग? आई होप कि अच्छे होंगे। आज का जो वीडियो है हमारा वो आपने देखा होगा किस पे हम बनाने वाले हैं। आज हम बात करेंगे पहले सबसे पहले क्लास ट्वेल्थ जो political science का paper है यहाँ पर, उसका जो यहाँ पर इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है और Guess paper है, और मैं साथ ही साथ आपको बताऊंगा कि model paper कैसा आता है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और क्वेश्चन जो है हर किसी एग्ज़ाम में आते हैं वो क्वेश्चंस, ठीक है। अगर आप चेक भी कर सकते हो previous paper, चाहे 2021 के पेपर्स या बाइनुअल जो 2022 के स्टूडेंट्स हैं या 2020 के, 19 के, अठा-, 18 के, जो भी आप चेक करोगे तो मैं आपको एक Guess paper आपको साम-, आपके सामने रखूँगा। और आप फिर अगर आप वही Guess paper अच्छे से पढ़ोगे तो आपको 90% मार्क्स आ जाएंगे अगर आप अच्छे से वो क्वेश्चंस पढ़ोगे, ठीक है। दूसरा यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि पास मार्क्स जो है वो कितने होते हैं, ठीक है ना, और, अ, बताने वाला हूँ आपको मैं कि किस सेक्शन में कितने मार्क्स होते हैं, ठीक है। Model paper में दिखाऊंगा Guess paper के साथ साथ। और सबसे पहले बताता चलूँ आप सभी दोस्तों को, अगर आप नए हो यूट्यूब चैनल पे तो काइंडली हमारे इस यूट्यूब चैनल को कीजिए सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन कीजिए ऑन। टेलीग्राम अगर अभी आपने ज्वाइन ना किया हो, ठीक है ना, उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, वहाँ पर आप ज्वाइन हो सकते हो आराम से। और अगर आपने, अ, मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट करना है, लाइक अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए, ठीक है ना, तो आप मुझे एक मैसेज कर सकते हो टेलीग्राम पे, या फिर, अ, Instagram की लिंक भी है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर मैसेज कर सकते हो, मैं आपको जवाब दूंगा, ठीक है। चलो जी, मैं आपको सबसे पहले paper दिखाऊंगा, Guess paper. तो स्टूडेंट्स अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखोगे, ठीक है, तो मैं आपको सब कुछ समझाने की कोशिश करूँगा। आप इसका स्क्रीनशॉट भी उठा सकते हो, मतलब कि यहाँ पर मैं जब Question paper पढ़ूंगा तो आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी उठा सकते हो, फिर आराम से वो अपने रफ पे लिख सकते हो, फिर वही प्रिपेयर कर सकते हो एग्जाम के लिए, ठीक है। जिसने कुछ नहीं पढ़ा उसी के लिए ये वीडियो है। अगर आप 100% मार्क्स लाना चाहते हो तो ये भी पढ़ना और साथ साथ अपना भी पढ़ना, ताकि आपको कोई में मार्क्स जो है वो कट ना हो जाए, ठीक है। तो चलो जी, सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे, आ, आपको 100 मार्क्स मिलेंगे, इसमें सबको मालूम ही होगा। इसमें तीन सेक्शंस रहेंगे, ए बी सी, ठीक है। तो सबसे पहले 66 मार्क्स के क्वेश्चंस रहेंगे, उसमें लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन रहेगा। अगर हम क्वेश्चन नंबर 1 की बात करेंगे, ठीक है, ये, अ, इसमें लिखा है कि emergency of two power blocks of actually super power rivalry discuss, ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर 1 है। 2 क्वेश्चन नंबर अगर हम देखिए, इसी का जो, अ, ऑप्शनल क्वेश्चन रखा है, ये दोनों में से आपको एक करना है, ठीक है। इसमें लिखा है with the end of cold war NAM has lost his relevance, do you agree with this statement, give reason and support your answer, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 अगर हम देखेंगे, what do you mean by bipolarity axis the new world order which emerge after the collapse of Soviet Union. उसके, अ, मतलब कि अगेंस्ट और एक क्वेश्चन है critical examine India's relation with Russia. उसके बाद the Congress party had inherited the legacy national movements prove the validity of the statement of light and electoral result of first 3 general elections. ये क्वेश्चन जो है वो 6 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे।
In the early year of independence, opposition parties were left with very, very little room due to the rainbow-like characters of the Congress party. Comment, ठीक है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 4, इस पे भी 6 मार्क्स रहेंगे आपको। इसमें लिखा है कि why did you, uh, why did the government of impose emergency 1975, was it the necessary setup to deals with the prevailing situation, give reason in support of your answer, ठीक है। उसके बाद है इसी का मतलब कि चॉइस क्वेश्चन, उसमें लिखा है critical axis of role of Bihar and Gujarat movements of highlighting of the loopholes and Congress government, ठीक है। उसके बाद 6 मार्क्स का और एक क्वेश्चन आएगा, five mark, five question number 5, 6 marks का, examine the role regional parts of the colonial policies, उसकी अगेंस्ट एक क्वेश्चन आएगा, describe the formation of object to UPA, ठीक है। चलो जी, यहाँ पर एक सेक्शन हमारा खत्म हो गया है। अगर हम दूसरी सेक्शन की बात करेंगे, इसमें वर्ड्स कितने हैं लिखने हैं आपको, 100 से 120, 150 वर्ड्स लिखने हैं आपको, ठीक है। अगर हम यहाँ पर लॉन्ग आंसर की बात करेंगे, लॉन्ग आंसर में कितने वर्ड्स आपको लिखने थे, 200 से 200, 250 वर्ड्स लिखने थे आपको। चलो जी, हम शॉर्ट आंसर की तरफ जाएंगे। शॉर्ट आंसर में आपको हर किसी क्वेश्चन में फोर, फोर मार्क्स मिलेंगे, इसमें कोई इंटरनल चॉइस नहीं मिलेगी, ठीक है। सबसे पहले अगर हम क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ ध्यान देंगे, इसमें लिखा है brief the describe hegemony of USA and soft power, ठीक है। उस पर instead of option for the shock therapy China pioneered and new path in the adopting app, ठीक है। Market economy was success comment. उसके explain the main cause of ethnic conflict in Sri Lanka, what has been stand in UN reformation, what do you understand by sustainable development, what was the outcome of the Roy Smith. उसके बाद एक 11 question number, define national buildings, what was the Nehru approach at to national buildings, इसमें भी छो-, अ, फाइव, फोर, फोर मार्क्स मिलेंगे आपको ईच में, ठीक है। What do you understand by green revolution, green revolution किसको कहते हैं आपको मालूम होगा, ठीक है। What, uh, where it effect, इस पे इफेक्ट क्या रहा है। What is C T B T, do you think, uh, India's response to C T B T is genius. उसके बाद question number 14, what do you understand by the slogan of the Garibi Hatao, what is successful, ठीक है। उसके बाद, uh, how does article 370 reflect the special status, ये, uh, क्वेश्चन नंबर, ये एडिशनल क्वेश्चन आ गया है, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है मैं आपको, uh, मार्क करके भी दूंगा ये क्वेश्चन, uh, ठीक है ना। ये जो क्वेश्चन है बहुत ही मतलब कि यहाँ पर अच्छा क्वेश्चन है, ये करंट अफेयर से पूछा गया है, ठीक है। ये आप ध्यान रखिएगा, इस साल भी आ सकता है ये क्वेश्चन। उसके बाद 30, अ, वर्ड्स का आपको लिखना है short answer type question, very short answer type question. इसमें आपको 30 वर्ड्स मैक्सिमम लिखने हैं, आप 20 वर्ड्स भी लिख सकते हो, लेकिन मैक्सिमम इसमें 30 वर्ड्स है। चलो जी देखते हैं कौन सा क्वेश्चन है। सबसे पहले यहाँ पर इसमें देखेंगे what is the bandwagon strategy, strategy, name two major contentious issues between India and Pakistan, which treaty has survived to this day, Despite various military conflict between the two neighbours, ठीक है। इसमें दो दो मार्क्स के आंसर रहेगा आपको, मतलब क्वेश्चंस रहेगा और आंसर आपको थर्टी में थर्टी लगभग वर्ड्स लिए। What disaster management, disaster management इसको कहते हैं। Mention any three new source of threat global security. उसके बाद एक what do you mean by globalization, globalization का मतलब। What is culture hegemonization, give two example culture hegemonization, ठीक है। What is the Panchsheel क्या कहते हैं, पंचशील का मतलब क्या है। What is Chipko movement stands for, किसको चिपको मूवमेंट कहते हैं। Give a brief introduction of Mandal commission, Mandal commission क्या कहता है, उसमें लिखा क्या है, सब कुछ यहाँ पर आपको डिस्कस करना। उसके बाद ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा, ऑब्जेक्टिव टाइप में एक एक मार्क्स रहेगा एक एक क्वेश्चन को, ठीक है। चलो जी देखते हैं ये इसमें लिखा है पहला question, which of the following was earlier called the Bhagwat pact, ये आप देख सकते हो ऑप्शंस में लिखे हैं एक मार्क्स का। दूसरा है the policy of the glasnost in state by, in state by, इसमें लिखा है ऑप्शंस भी लिखे हुए हैं। अगर मैं आपको सब कुछ यहाँ पर तो मुझे लगता है वीडियो लंबी हो जाएगी। मुझे लगता है कि आपको ये अंदाज़ा हो गया है कि paper कैसे आता है और Guess paper मैंने आपको बता दिया है। अगर आप ये paper अच्छे से पढ़ोगे, ठीक है, ये जो यहाँ पर लिखा है क्वेश्चंस, ठीक है, आप एक इसको स्क्रीनशॉट भी उठा सकते हो। अगर आपको स्क्रीनशॉट नहीं आता, मतलब कि स्क्रीनशॉट में कुछ प्रॉब्लम होती है, मतलब साफ नहीं आता है, तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो या फिर टेलीग्राम पे ही मैं वहाँ पर आपको सेंड करूँगा ये पीडीएफ, वो आप आराम से देख सकते हो, ठीक है। उसके लिए आपको अगर लेट देखा आपने वीडियो, ठीक है, लेट देखा, फिर आपने आ, मतलब कि टेलीग्राम लेट ज्वाइन किया है, तो आप मुझे एक मैसेज करना कि सर मुझे पीडीएफ चाहिए इस paper की, political science twelfth class की jkbose, तो मुझे आप मैसेज करना, तो मैं आराम से आपको वहाँ पर प्रोवाइड जो ये करूँगा, ठीक है। ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी, ठीक है, political science की। अगर आपको फर्दर इन्फॉर्मेशन चाहिए, नेक्स्ट वीडियो किस मतलब कि किस सब्जेक्ट पे चाहिए इलेवेंथ टेंथ, तो मुझे आप मैसेज करना। तो किसी और टॉपिक पर मिलते हैं, सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन ऑन कीजिए। तो मिलते हैं किसी और टॉपिक पर। भाई को दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।